चुनाव में नारे इतने दमदार होते थे कि सरकारें बदल जाया करती थी, लेकिन अब चुनावी नारों का रूपरेखा बदला बदला है। अब चुनाव में नारों से ज्यादा आरोप लगते हैं और आरोप एक दूसरे के खिलाफ, कभी वो निजी हो जाते हैं तो कभी वो राजनीतिक हो जाते हैं। लेकिन नारों में अब दम नहीं रहा, क्योंकि चुनाव में चुनावी मुद्दे अब व्यक्तिगत आरोपों के अलावा कुछ खास नहीं दिखता है। अपने किए हुए कामों की चर्चा छोड़कर दूसरे की नाकामियां गिनाने का सिलसिला शुरू हो गया है। आजकल राजनीतिक दल के नेताओं के लिए नारे कैसे कैसे गढ़े जाते हैं। एक वक्त था कि नारों में जरूरत और बुनियादी जो समस्या थी, गांवों की हालात, परिस्थितियों की चर्चा हुआ करती थी। उन नारों में वो वेदना होती थी, संवेदना होती थी, लोगों के मन, दिल, दिमाग को छू जाती थी। लोगों के मन में उन नारों के प्रति एक ऐसा नैरेटिव बन जाता था कि लोग उस नारों को आगे लेकर चले जाते थे, पकड़ लेते थे, उसी रास्ते पर आगे बढ़ते थे। हर जुबान पर वही बातें गूंजती थी, चाहे वो सवाल पूछने का होता था या जवाब देने का होता था। लेकिन आजकल के नारे जरा सुन लीजिए। देखो देखो कौन आया, लेके रहेंगे आजादी, भ्रष्टाचार में शामिल है, मोदी मोदी, फिर एक बार 400 पार। ऐसे नारों से क्या सरकारें बदल सकती हैं? क्या जो सरकारें चुन कर आने वाली हैं या जो सरकार वापसी के लिए है, वो सरकारें विपक्ष को मुद्दा विहीन कर सकती है? क्योंकि नारों में ना दम रहा और ना ही नारे गढ़ने वाले राजनीतिक लोग इस नई विचारधारा वाली लोगों के बीच, जमात के बीच नारों को ज़्यादा तवज्जो देते हैं। बस व्यक्तिगत हमले और बस वही बातें जो भीड़ को आकर्षित करके कुछ देर के लिए नारे लगवा दे, शोर मचवा दे, वही आजकल के नारों की हकीकत हो गई है। लेकिन कुछ सालों पहले तक नारे लगते थे दमदार, बदल जाती थी सरकारें। चुनाव के नतीजे कार्यकर्ता और पार्टियों का भविष्य तय करते थे। नारे हमेशा से दमदार संवाद का जरिया रहे हैं। ये सरकार तक बदल डालने में सक्षम है। सभ्य तरीके से सामान्य भाषा, लेकिन दमदार प्रहार का हथियार है नारे। छोटे छोटे चुनावी नारे लंबे भाषणों पर भारी पड़ते थे। कई चुनावी नारे विवादित भी रहे, पर इनमें लहर पैदा करके अप्रत्याशित नतीजे दिलाने का दम दिखता था। पहले चुनाव से लेकर वर्तमान परिदृश्य तक तमाम नारे बेहद ही उल्लेखनीय रहे, जिन्होंने चुनाव की दिशा और दशा दोनों बदलने का काम किया है।
नारों का जनमानस पर प्रभाव पड़ता था। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय indira gandhi के समय कांग्रेस दो भागों में जब बट गई थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस में टूट हुई, तब indira gandhi के नेतृत्व वाली कांग्रेस ई बनी, कांग्रेस एस और कांग्रेस यू बनी। 1972 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के पुराने नेता हरिनारायण मिश्र दरभंगा से चुनाव में खड़े हुए थे। वे कांग्रेस एस पार्टी से थे। उन्हें चुनाव में हराने के लिए indira gandhi प्रचार करने उतरी। उस वक्त indira gandhi के खिलाफ मैथिली भाषा में नारा लग रहा था। मैथिली भाषा में नारा लग रहा था कि दूर दूर छिया छिया, हरि के हरावे आई छिया नेहरू से धिया धिया। बिहार के राजनीतिक जानकारों का मानना है कि एक वक्त था कि जब इंदिरा के लहर के बावजूद जब कांग्रेस में टूट हुई तो कांग्रेस दो धड़े में बंट गई और उस वक्त कांग्रेस के खिलाफ लोगों ने अलग-अलग नारा दिया। बिहार की बात करें तो बिहार के मिथिलांचल में ही indira gandhi के खिलाफ मिथिला भाषा जो है उसी में ही, मैथिली भाषा में ही नारे गढ़े गए और नारे, नारे इतने प्रभावी हुए कि वो इंदिरा के हर चुनाव पर भारी पड़ते हुए दिखे। लोगों ने कहना शुरू कर दिया था, दूर दूर छिया छिया, हरि के हरावे आई छी, नेहरू के धिया। ये नेहरू गांधी की बेटी indira gandhi को लेकर कही जा रही थी। ये जो भाषा का चयन किया गया था, इस तरीके के नारे चुनाव में इतने असरदार हुए थे कि हरि नारायण मिश्र चुनाव जीत गए थे। वहीं राजनीतिक जानकार रामबचन राय का यह भी मानना है कि चुनावी नारे समय परिस्थितियों के अनुसार गढ़े जाते रहे हैं। ये चुटीले होने के साथ आकर्षक भी रहे हैं। नारों का प्रभाव सीधे जनमानस पर पड़ता है। 1967 के दौर में सोशलिस्ट पार्टी ने नारा दिया, समाजवादियों ने बांधी गांठ पिछड़े सौ में साठ। 1975 से 77 के दौरान राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की कविता सिंहासन खाली करो की जनता आती है चुनावी नारा बन गया था। इसका प्रभाव ऐसा हुआ कि indira gandhi की सरकार गिरी और जनता पार्टी ने सरकार बनाई थी। यादों में रच बस जाते थे नारे। कभी जय जवान जय किसान का नारा खूब गूंजता था, तो कभी आधी रोटी खाएंगे इंदिरा को लाएंगे, जिस तरीके के नारे खूब लोगों के जुबान पर हुआ करता था। जली झोपड़ी भागे बैल, यह देखो दीपक का खेल, इस तरीके के नारे उस वक्त के परिस्थितियों के अनुसार गढ़े जाते थे। महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी को जताने वाले नारे गढ़े जाते थे। साहित्यकार भगवती प्रसाद द्विवेदी बताते हैं कि समय के साथ नारे बदलते रहे हैं, जो आज भी जारी है। उन्नीस सौ नवासी के दौरान जनता दल की ओर से नारे आए, सेना खून बहाती है, सरकार कमीशन खाती है, जैसे नारे भी चर्चित थे। 1977 में जनता पार्टी ने इंदिरा हटाओ देश बचाओ का नारा दिया तो इंदिरा जैसी दिग्गज रायबरेली के मैदान में चुनाव हार गए। इसके बाद अब की बारी सबकी बारी, अब की बारी अटल बिहारी के नारे जनता निहाल हो गई। वहीं अब्दुल गफूर के खिलाफ एक नारा खूब चर्चित हुआ था, हाथ में लवनी मुंह में पान, इस नारे को इतना पॉपुलैरिटी मिली थी कि बिहार के हर जुबान पर यह नारा चढ़ गया था। कई ऐसे नारे पुराने दौर में लोकप्रिय होने के साथ साथ जनता के बीच सीधे रस और बच जाते थे। कभी आधी रोटी खाएंगे का नारा लगा तो कभी देखो कांग्रेस का खेल महंगा करुआ तेल। बोफोर्स का मामला आया तो नारा लगा गली गली में शोर है। वहीं बीपी सिंह के लिए नारा लगा राजा नहीं फकीर है, देश का तकदीर है। ये नारा हुआ करता था जो अब इतिहास में शायद इस तरीके के नारे नहीं सुनाई देते। और आजकल के नारे बदली हुई परिस्थितियों में बदल गए हैं। आज हर राजनीतिक दल अपने लिए नारा लगाता है, देखो देखो कौन आया, लेके रहेंगे आज़ादी जैसे नारे आजकल के नेताओं के जुबान और उनके कार्यकर्ताओं की पहचान बनी हुई है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.